तो अगर आप iQOO और vivo का फ़ोन यूज़ कर रहे हो ना, आपके लिए एक मस्त सी न्यूज़ है मेरे पास। आपके लिए Funtouch OS 15 आ चुका है और वो बेस्ड है Android 15 पे। बहुत सारे चेंजेस हैं तो हमने उसे कंपेयर किया है Funtouch OS 14 पे एंड बताएंगे इस वीडियो में कि आपके फ़ोन में क्या क्या नया आने वाला है। होप आप लोग वीडियो अच्छे लगे। पहली बार इस चैनल पे आए हो, मेरा नाम है प्रव्यक्त, प्लीज सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। सबसे पहला चेंज आपको दिखेगा लॉक स्क्रीन पे, जो टाइम के ऊपर आपकी डेट शिफ्ट हो गई, पहले डेट नीचे आती थी। और इवन लॉक स्क्रीन पे आप नोटिस कर रहे होगे जो भी नोटिफिकेशन आई है वो थोड़ा दिखने में अलग टाइप की दिखती है, थोड़ा सा राउंडेड कॉर्नर है, दिखने में ये मॉडर्न फील होती है। अब सीधे चलते हैं होम स्क्रीन पे एंड नोटिफिकेशन पैनल को स्वाइप करते हैं। यस, नोटिफिकेशन पैनल भी स्लाइटली चेंज हो गया, थोड़ा मॉडर्न फील हो रहा है। इवन यहीं पे पावर मेन्यू को भी क्लिक करोगे तो आपको थोड़ा सा और रिफाइंड फील होगा। तो हाँ, जगह जगह थोड़े से आइकन्स वगैरह नए किए हैं और थोड़ा टेक्स्ट वगैरह को चेंज किया है। अब यहीं पे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन को टैप करोगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग बहुत चेंज होगी। पहले आपको सिर्फ पॉज और स्टॉप का ऑप्शन मिलता था, लेकिन अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर आपको सिस्टम साउंड कहाँ पे रिकॉर्ड करनी है वहीं से ऑन ऑफ कर सकते हो, आपको माइक की साउंड कहाँ रिकॉर्ड करनी है वहीं से कंट्रोल कर सकते हो। इवन एक पेंसिल जैसा आइकन दिखेगा, उस पर आप क्लिक करोगे, यह स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है, लेकिन अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर ही आप कुछ भी ड्रॉ वगैरह कर सकते हो, कुछ भी हाईलाइट कर सकते हो। ये पहले एडिट करने के बाद करना पड़ता था, लेकिन अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है, आप ये सेम टाइम पे कर सकते हो। ये चेंज मुझे बहुत अच्छा लगा। अब खैर इसके बाद सीधे चलते हैं होम स्क्रीन पे ही, और यहाँ पे आप दो उंगलियों से ऊपर को स्वाइप करोगे तो आपको दिखेगा जो हिडन ऐप्स जहाँ पे आप रखते थे पहले वो थोड़ा सा और क्लीन हो गया है। पहले आपको स्क्वायर शेप का बैकग्राउंड मिलता था, अब वो गायब कर दिया है। खैर मेजर चेंजेस आपको पिंच करने पे दिखेंगे। पहले तो होम स्क्रीन जिस तरीके से आप एडिट करते हो वो पूरा ही लुक थोड़ा सा चेंज हो गया है, लेकिन नीचे साइड आपको जो वॉलपेपर दिख रहे हैं उसमें और ढेर सारे नए स्टॉक वॉलपेपर भी ऐड हो गए, उन्हें भी आप ट्राई करना। और फिर विजेट्स वाले पेज को चेक करना, सब आपको विजेट्स सेम ही लगेंगे, लेकिन यहाँ पे एक नया क्लॉक विजेट आया, हो सकता है आपको अच्छा लगे, मुझे तो ठीक लगा। खैर लेकिन लास्ट ऑप्शन जो है होम स्क्रीन वाली जो सेटिंग होती है मेन, उसके अंदर जाओगे ना तो वहां पे एक बहुत मस्त चेंज हुआ है। आपको एक आइकन्स का मेजर चेंज दिखेगा। काफी लोगों को Funtouch OS के जो है आइकन्स अच्छे नहीं लगते, तो यहाँ पे एक नया थीम या नए आइकन्स ऐड कर दिए। मुझे अभी भी वो उतने अच्छे नहीं लग रहे हैं, थोड़ा सा इन्हें ना स्टॉक एंड्रॉइड जैसे आइकन्स करने चाहिए, लेकिन अब थोड़े से आपको एक नए आइकन मिल रहे हैं जो आप चेंज कर सकते हो। इसके अलावा हाइड आइकन लेबल करके एक नया ऑप्शन ऐड हो गया है, इसको आप ऑन कर दोगे ना तो होम स्क्रीन पे जो भी आइकन्स के नीचे टेक्स्ट लिखा आता है वो आप गायब कर सकते हो, और इसकी वजह से आपकी होम स्क्रीन थोड़ी और मॉडर्न और थोड़ी और क्लीन फील होती है। लेकिन सिर्फ इसे आप होम स्क्रीन पे कर सकते हो। ऐप ड्रॉर में देखोगे आपको वहां पे अभी भी ऐप लेबल्स मिलेंगे। वैसे जो ऐप ड्रॉर है बहुत हद तक सेम ही है, लेकिन जो ऊपर टॉप पे सर्च बार आपको मिलता था वो थोड़ा सा एक नया लाइन टाइप हो गया है। मुझे लगता है जो पहले सर्च बार था वो ज्यादा मॉडर्न ही फील होता था, अब थोड़ा सा लाइन जैसी ऐड किया है, पर यही चेंज है ऐप ड्रॉर में, इसके अलावा कुछ नहीं है। अब सीधे चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, यहाँ पे कुछ चेंजेस हुए हैं। पहले तो सेटिंग्स पेज बहुत रिफाइंड हो गया, मतलब बहुत ज्यादा आपको दिख गया होगा काफी सेटिंग्स अलग अलग हो गई हैं, जैसे वाईफाई सेटिंग अलग हो गई है, सिम वाली सेटिंग अलग हो गई है। ये सेटिंग्स वाला चेंज मुझे बहुत अच्छा लगा, काफी ईजी हो गया नेविगेट करना, चीजें मिल रही हैं फाइनली सेटिंग्स पेज के अंदर, वरना बहुत हौच पौच थी। खैर सबसे पहले सेटिंग जो चेंज हुई है वो बैटरी सेटिंग के अंदर आप देखना, वहां पे आपको एक स्लीप स्टैंड बाय ऑप्टिमाइजेशन मिल गया है। पहले जो Funtouch OS थी उसमें ये चीज आपको नहीं मिलती थी। अब चांस ये है कि इसे ऑन कर दोगे ना तो आपको थोड़ी बैटरी लाइफ और बेहतर मिलेगी, आपका फोन रखा रहेगा तो अपने आप जो आपका फोन डाउन होता है वो शायद इसके बाद कम डाउन हो, तो ये एक अच्छी सेटिंग है। इसके बाद दूसरी सेटिंग आप नोटिस करोगे स्टोरेज वाले ऑप्शन में, वहां पे मैनेज स्टोरेज पे क्लिक करना। अब वो थोड़ा और बेटर डिजाइन आ गया है। पहले सारी फाइल्स ही आ जाती थी लेकिन अब वो डिवाइड हो गया है, आपको मैनेज करना ईजी हो गया है। और तीसरी सेटिंग जो आप नोटिस करोगे वो प्राइवेसी वाले ऑप्शन में आप नोटिस करना, यहाँ पे आपको स्मार्ट प्राइवेसी जैसा ऑप्शन दिखेगा, वहां पे कॉल लीकेज जैसा ऑप्शन है, इसको आप ऑन कर दोगे तो कॉल्स के दौरान आपके ईयरपीस जो साउंड आती है ना वो थोड़ी कम लीक होगी। अब ये करेगा कैसे, उसकी थोड़ी सी वॉल्यूम रिड्यूस कर देगा, इसके थ्रू आपकी जो साउंड आसपास अगर लोग सुन लेते थे आपके फोन की तो वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। दूसरी सेटिंग, अगर आप फेस अनलॉक यूज करते हो तो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन हाइड जैसा ऑप्शन आ गया, मतलब आप फोन को देखोगे तो आपको ही पहचान लेगा, नोटिफिकेशन शो करता रहेगा, लेकिन आपके आसपास कोई तीसरा पर्सन होगा तो ये नोटिफिकेशन अपने आप हाइड कर देगा। तो हाँ, कैमरे का थोड़ा सा ही ज्यादा यूज करेगा। अगर आप इसको फीचर को यूज करते हो तो थोड़ी प्राइवेसी आपकी इंक्रीज हो सकती है या थोड़ी प्राइवेसी आपकी ठीक हो सकती है। खैर काफी ब्रांड्स एआई के अंदर काम कर रहे हैं, तो क्या वीवो वालों ने कुछ इसके बाद एआई का ऐड किया है? तो आप एल्बम ऐप के अंदर जाओगे, एडिट पे क्लिक करना तो आपको एक एआई इरेजर वाला ऑप्शन दिख जाएगा जो कि काफी अच्छा काम कर रहा है, और आपको एक एआई इमेज एनहांसमेंट वाला भी ऑप्शन मिल जाएगा। ब्लरी फोटोज को ये डिटेल ऐड कर देता है। ये वैसे ऑलरेडी Android 14 वाली कई डिवाइसेस के अंदर आपको मिल रहा है जो भी नए लॉन्च हुए हैं, लेकिन अभी तक अगर आपके फोन में नहीं है तो इस Funtouch OS 15 के बाद आपको ये दोनों एआई फीचर मिल जाएंगे। यस, काफी ब्रांड्स काफी मस्त मस्त एआई चीजें दे रहे हैं, इन लोगों ने Funtouch OS 15 के अंदर भी कुछ खास एआई फीचर ऐड नहीं किए हैं। खैर क्योंकि हम एल्बम ऐप में है तो आप यहाँ पे भी एक नोटिस करोगे एक क्लीन अप सजेशंस करके एक ऑप्शन ऐड हुआ है, पहले ये नहीं था। इसके थ्रू आप अपनी फोटोज वगैरह थोड़ी और अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हो। इतने से ही चेंजेस आपको Funtouch OS 15 में मिलते हैं जो कि Android 15 पे बेस्ड है। आप बोलोगे Android 15 वाले कुछ चीजें दिखती हैं, तो क्योंकि उसके ऊपर स्किन चढ़ाई गई है तो आपको इतनी चीजें नहीं दिखती हैं। Funtouch OS 14 में बहुत चेंजेस थे, इसमें थोड़ा सा रिफाइंड किया है उन चेंजेस को। मैं अभी भी सोच रहा था कि चाइना में ओरिजिन ओएस है तो थोड़े यहाँ पे भी कुछ वो चीजें लेके आए या फिर थोड़ा सा लुक स्टॉक एंड्रॉइड की तरफ लेके जाए, लुक्स में और थोड़ा बेहतर हो जाए। लेकिन अभी थोड़े से नए आइकन ही ऐड हुए हैं और एआई वगैरह पे बहुत ब्रांड्स मस्त मस्त काम कर रहे हैं। यहाँ पे आपको दो ही फीचर मिलते हैं, तो आप बताओ कि कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा। थोड़े से ही हैं लेकिन कुछ तो अच्छा लगा होगा। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ स्ट्रेट टू the point, तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना। कोई भी सवाल अभी भी रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। वीडियो अच्छी लगी है तो अपने वीवो वाले और iQOO वाले दोस्तों के साथ शेयर कर दो कि भाई ये मस्त सा सॉफ्टवेयर आ रहा है तो इसका आप वेट कर सकते हो। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and up for all.